Adani Enterprises, which had quoted around rupees 17,000 plus per ton for importing 2.416 million ton of coal, was selected for the short term shipment. यहाँ पर कुल मिला के 10 से भी ज्यादा लोगों ने टेंडर को डाला था, लेकिन अदानी एंटरप्राइजेस को चूज किया गया था। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का super ias पे। दोस्तों, भारत की महारत्ना PSU company coal India limited के द्वारा Adani Group को एक बड़ा झटका दिया गया है। उनको एक टेंडर यहाँ पे दिया गया था जिसको कि सीआईएल ने अब कैंसिल कर दिया है और बदले में वही वाला जो टेंडर है वो अब सीआईएल के द्वारा Indonesia की एक फर्म को सौंप दिया गया है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, ये वाली खबर कल शाम को ही सामने आई थी, न्यू इंडियन एक्सप्रेस के द्वारा खबर सामने लाई गई है। CIL drops Adani coal tender likely to go with the Indonesia based consortium. बात करेंगे पूरी की पूरी कहानी के बारे में कि पहले जो है वो अदानी को टेंडर कब दिया गया था, कितनी रिक्वायरमेंट पे दिया गया था और क्या वजह रही है जिसकी वजह से आज सीआईएल जो है वो Indonesia वाली इस पर्टिकुलर कंपनी के साथ जा रही है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है anirudh. इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से, और अगर अब आपने अभी तक हमारे चैनल को ज्वाइन नहीं किया है so please do that, so that आपको हमारी सभी वीडियो के नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलते रहें। ऑल राइट, सो हम सभी जानते हैं कि भारत के अंदर जो कोयले का संकट है वो काफ़ी लंबे टाइम से चल रहा था। इसी के चलते यहाँ पे सरकार की कोशिश थी कि किसी ना किसी तरीके से जो कोल के स्टॉक्स हैं उनको बढ़ाया जाए, उनके इंपोर्ट को बढ़ाया जाए, सो that जो पावर आउटेजेस पूरे देश भर में हो रही थी उनको हम लोग काबू में कर सकें। इसके चलते क्या हुआ था, दो बड़ी खबरें सामने आई थी। पहली खबर जून 9 को सामने आई थी, जिस टाइम पर सीआईएल ने एक मेडन टेंडर फ्लोट किया था in order to import 2.416 million ton coal for the power sector. आप लोग यहां पे देख सकते हैं, on June 9 CIL had floated its maiden tender to import 2.416 million tons of coal in order to ensure adequate supply of the fuel to power the to the power plants in the country. और जून 10 को एक और खबर सामने आई थी जिसमें कि सीआईएल ने ये चीज कही थी that we are going to source 6 million ton more coal from overseas. ये वाली खबर अलग थी 2.416 वाली, और ये वाली खबर अलग थी कि हम लोग 6 मिलियन टन और कोल यहाँ पे सोर्स करने वाले हैं ओवरसीज से। इसमें इनके द्वारा मीडियम टर्म, मीडियम टर्म के टेंडर को फ्लोट किया गया था सो that हम लोग डोमेस्टिक सप्लाईज को इंश्योर कर सकें। जो 9 जून वाली खबर, जो 2.416 मिलियन टन यहाँ पे एक्वायर करना था, उस चीज के लिए जो लोएस्ट बिडर था वो Adani Group को चुना गया था। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, जुलाई 5 की ये वाली खबर है। Adani Enterprises which had quoted around rupees 17,000 plus per ton for importing 2.416 million ton of coal was selected for the short term shipment. यहां पर कुल मिला के 10 से भी ज्यादा लोगों ने टेंडर को डाला था, लेकिन अदानी एंटरप्राइजेस को चूज किया गया था। प्रॉब्लम क्या थी कि यहाँ पर जो अदानी के द्वारा बिड दी गई थी वो भी जो Coal India के द्वारा सोचा गया दाम था उससे 900 करोड़ ज़्यादा था। तो उस केस में यहाँ पे Coal India की ये उम्मीद थी कि हम लोग अदानी के साथ बैठ करके बेसिकली इस प्राइस को नेगोशिएट कर लेंगे और जो हमारी उम्मीद है उस प्राइस पे इसको ले आएंगे। इसके बाद क्या होता है कि जो दूसरे वाला टेंडर था जिसमें कि 6 मिलियन टन का हमने मीडियम टर्म का इंपोर्ट करना था, वो वाला टेंडर यहाँ पर Coal India limited के द्वारा सौंप दिया जाता है टू दिस कंपनी जिसका नाम है पीटी बारा दया एनर्जी। ये एक Indonesia की Firm है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इसको सिलेक्ट किया गया था मीडियम टर्म के इंपोर्ट के लिए। पीटी बारा दया एनर्जी के द्वारा जो यहाँ पे रेट कोट किया गया था वो Adani Group से 2000 रुपये पर टन कम रेट कोट किया गया था, लेकिन ये टेंडर अलग था, ये मीडियम टर्म वाला टेंडर था जिसमें कि ये लोग 6 मिलियन टन का कोल इंपोर्ट करने वाले थे। सो Coal India ने यहाँ पे डिसाइड किया कि चलिए ठीक है, हम लोग जो 2.416 वाला बेसिकली आपका टेंडर है उसको हम लोग कैंसिल करते हैं और जो मीडियम टर्म वाला टेंडर है वो हम लोग यहाँ पे देने वाले हैं Indonesia की Firm को। यानी कि शॉर्ट टर्म वाला टेंडर कैंसिल कर दिया गया था और यहाँ पर जो मीडियम टर्म का टेंडर है उसको आगे बढ़ा दिया गया था। बल्कि मीडियम टर्म टेंडर में जो Indonesia की Firm थी उससे कोले को खरीदने के लिए कई सारी भारत की जो जेनकोज हैं, जिनको कि हम लोग पावर जनरेशन कंपनीज बोलते हैं, वो भी सामने आ चुकी थी। कई सारी जनरेशन कंपनीज, फॉर एग्जांपल आधुनिक power, Ratan India, Sai Wardha, Avantha power, Jindal India thermal limited, Lanco Amarkantak, इन सभी ने कहा कि ठीक है, हम लोग जो हैं ये Indonesia वाली Firm से हम लोग यहाँ पे कोल को इंपोर्ट कर लेंगे। यहाँ पर इनकी उम्मीद ये थी कि अगस्त में हम लोग लगभग 4.295 लाख टन ऑफ कोल को लेकर आएंगे और सितंबर में हम लोग लगभग 3.615 लाख टन ऑफ कोल को इंपोर्ट करने वाले हैं। अब खबर सामने ये आती है जुलाई 18 को कि अदानी एंटरप्राइजेस को जो शॉर्ट टर्म वाला टेंडर दिया गया था जिसमें कि 2.416 मिलियन टन कोल इंपोर्ट करने वाले थे, उसको यहाँ पे कैंसिल कर दिया गया है। State owned CIL has cancelled its maiden tender for the short term import of coal in which Adani Enterprises had emerged as the lowest bidder. यहाँ पर जब कई सारे न्यूज़पेपर्स ने अदानी एंटरप्राइजेस से यहाँ पे कमेंट की मांग करी तो उन्होंने कमेंट देने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि हम लोग जो हैं अभी इस चीज़ को लेकर कुछ भी नहीं कहना चाहते हैं। और अब ये चीज़ सामने आती है कि फाइनली वही वाली Firm जिसको कि मीडियम टर्म का टेंडर दिया गया था, उसी पर्टिकुलर Firm को शॉर्ट टर्म का टेंडर भी सौंपने की बात चल रही है। आप लोग यहाँ पे दो स्टेटमेंट्स देख सकते हैं, एक सरकारी अधिकारी के द्वारा दिए गए हैं। The rate at which CIL is getting coal for the medium term tender is much lower than the price quoted in the short term tender, thus the latter is being cancelled. यानी कि जो हमें रेट यहाँ पे मीडियम टर्म टेंडर में मिल रहा है वो बहुत ही कम है, इसीलिए हम लोग यहाँ पे शॉर्ट टर्म टेंडर वाले रेट को कैंसिल कर रहे हैं, अदानी के टेंडर को हम लोग कैंसिल कर रहे हैं। मोर ओवर इन्होंने कहा कि as per the bid document we can enhance our coal requirement up to 100% in the medium term tender, यानी कि हमने मीडियम टर्म में केवल 6 मिलियन टन को मंगवाने की बात करी है, हम लोग उसको बढ़ा करके 12 मिलियन टन कर सकते हैं, यानी कि हम लोग मीडियम टर्म वाले टेंडर में हमारी रिक्वायरमेंट को बढ़ा सकते हैं। तो उस केस में हमें अदानी से यहाँ पर कोई भी कोल मंगवाने की आवश्यकता नहीं होगी। तो ये पूरी की पूरी डेवलपमेंट है जो कि हमें यहाँ पे देखने को मिली है। आपकी क्या राय है कि क्या Coal India के द्वारा यहाँ पे Adani Group का जो टेंडर कैंसिल किया गया है क्या वो सही है? क्या हमें Indonesia के Firm के साथ यहाँ पे जाना सही किया नहीं किया? डेफिनेटली बताइएगा कमेंट सेक्शन में। फिलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा दोस्तों, अगर आप लोग हमारे से एनसीईआरटी ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो हमारी स्पेशल सीरीज चल रही है जिसमें आकर के आप लोग डेफिनेटली हिस्सा लीजिए। इसके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं। और साथ ही में अगर आप लोग अपने घर बैठ के upsc की तैयारी करना चाहते हैं तो आप लोग ऐसा कर सकते हैं यूजिंग अ सिंगल सब्सक्रिप्शन, जिसमें कि आपको स्टडी नोट्स, डाउट रेजोल्यूशन और मॉक टेस्ट अवेलेबल करवाए जाएंगे। और साथ ही में आपको मेरे द्वारा भी ज्योग्राफी लेक्चर्स अवेलेबल करवाए जाएंगे। और ये सभी चीज़ें आप लोग प्राप्त कर सकते हैं मात्र तीस हज़ार रुपये पर एनम में, जिसमें कि आपको डिस्काउंट्स मिलेंगे अगर आप लोग मेरा special referral code A two sir इस्तेमाल करते हैं। Thank you so much for listening, stay tuned and stay.